कक्षा 10वीं वाले छात्र अपना विज्ञान का त्रैमासिक परीक्षा का पेपर देख लीजिएगा। इस पेपर का समय 3 घंटे होने वाला है, पूर्णांक 75 अंक। आपको इस पेपर का संपूर्ण उत्तर इसी वीडियो में मिलने वाला है। सबसे पहले आप सभी को यहाँ पर कुछ निर्देश दिए गए हैं, इनको पढ़ लीजिएगा। इनको पढ़ने के बाद इस पेपर का हमारा पहला प्रश्न दिया, जिसमें सही विकल्प चुनकर लिखना है, जो आपकी परीक्षा में 6 नंबर के पूछे जाने वाले हैं। तो पहला देख लीजिएगा, निम्न में से कौन भौतिक परिवर्तन नहीं है। तो पहले में करेक्ट आंसर आप सभी को लिखना होगा द वाला एलपीजी का दहन। दूसरा देख लीजिएगा, जल का पीएच मान होता है, तो जल का पीएच मान कितना होता है ये आप सभी को बताकर लिखना है। तो दूसरे में करेक्ट आंसर आप सभी को लिखना होगा ब वाला 7। तीसरा देख लीजिएगा, सबसे अधिक क्रियाशील धातु है, तो तीसरे में करेक्ट आंसर आप सभी को लिखना होगा ब वाला ए यू। चौथा देख लीजिएगा, मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है, वह है, तो वह कौन सा है? तो चौथे का आंसर लगा लीजिएगा, चौथे में स वाला इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। पांचवा देख लीजिएगा, पादप में जाइलम उत्तरदायी है, तो पांचवे में करेक्ट आंसर आप सभी को लिखना होगा अ वाला जल का वहन। छठा देख लीजिएगा, मास्टर ग्रंथि का नाम है, तो छठे में करेक्ट आंसर आप सभी को लिखना होगा अ वाला पीयूष ग्रंथि। दूसरा प्रश्न देख लीजिएगा, जिसमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करके लिखना होगा, जो आपकी परीक्षा में 6 नंबर के पूछे जाने वाले हैं। तो पहला आपका दिया है, तंत्रिका तंत्र की प्रमुख इकाई क्या होती है? तो पहले में लिखना होगा न्यूरॉन। न्यूरॉन आपको पहले का उत्तर लगाना है। दूसरा देख लीजिएगा, मनुष्य में जनन होता है, तो दूसरे में लिखना होगा लैंगिक, मनुष्य में लैंगिक जनन होता है। तीसरा देख लीजिएगा, नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलयन को कहते हैं, तो तीसरे में लिखना होगा निषेचन कहते हैं। और चौथा देख लीजिएगा, नर संतान के लिए उत्तरदायी गुणसूत्र है, तो चौथे में करेक्ट आंसर आप सभी को लिखना होगा एक्स वाई। पांचवा देख लीजिएगा, आकाश का रंग नीला प्रकाश के किस कारण दिखाई देता है? तो पांचवें में लिखना होगा प्रकाश का, प्रकाश का प्रकीर्णन, ये आपको लिखना होगा पांचवें का उत्तर। छठा देख लीजिएगा, सिरके में कैसा अम्ल होता है? तो छठे में लिखना होगा एसिटिक अम्ल, एसिटिक अम्ल होता है।
तीसरा प्रश्न देख लीजिएगा जिसमें सत्य अथवा असत्य बता के लिखना होगा, जो आपकी परीक्षा में छह नंबर के पूछे जाने वाले हैं। तो पहला आपका दिया है सीओ एक अम्लीय ऑक्साइड है, तो बिल्कुल है सत्य हो जाएगा। दूसरा आपका दिया है सोडियम अतिक्रियाशील धातु है, तो बिल्कुल है सत्य हो जाएगा। तीसरा भी आपका बिल्कुल सत्य हो जाएगा। और चौथा आपका दिया है कांच का अपवर्तनांक एक से कम होता है, तो बिल्कुल नहीं होता है, असत्य हो जाएगा। और पांचवा आपका दिया है विद्युत उपकरण श्रेणीक्रम में संयोजित होते हैं, तो बिल्कुल नहीं होते, असत्य हो जाएगा। और छठा आपका दिया है ओजोन परत पराबैंगनी विकिरण को रोकता है, तो बिल्कुल रोकता है, सत्य हो जाएगा। चौथा प्रश्न देख लीजिएगा जिसमें सही जोड़ी का मिलान करके लिखना होगा, तो सही जोड़ी का मिलान कर लीजिएगा। मिश्र धातु इसमें लिखना होगा कांसा, मास्टर ग्रंथि में आपको लिखना होगा पीयूष लिखना है, और नर युग्मक में आपको लिखना होगा शुक्राणु, लिंग गुणसूत्र में आप सभी को लिखना होगा लिंग निर्धारण, अभिसारी लेंस में आप सभी को लिखना होगा उत्तल लेंस, और विद्युत धारा का मापन इसमें लिखना होगा अमीटर। पांचवा प्रश्न देख लीजिएगा जिसमें इन प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में देने होंगे जो आपकी परीक्षा में छह नंबर के पूछे जाने वाले हैं। तो पहला देख लीजिएगा, लोहे में जंग लगना किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो पहले में लिखना होगा रेडॉक्स अभिक्रिया। रेडॉक्स अभिक्रिया आपको पहले का उत्तर लिखना है। दूसरा देख लीजिएगा, अग्नाशय में किस हार्मोन का स्रावन होता है, तो दूसरे में लिखना होगा इंसुलिन। इंसुलिन आपको दूसरे का उत्तर लगाना है। तीसरा देख लीजिएगा, मनुष्य में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो तीसरे में लिखना होगा गेंगा रोग। और चौथा देख लीजिएगा, मनुष्य में शुक्राणु जनन क्रिया कहाँ होती है, तो चौथे में लिखना होगा वृषण में, वृषण में होती है। पांचवा देख लीजिएगा, अनुवंशिकी के जनक का नाम लिखिए, तो पांचवें में आप सभी को लिखना होगा ग्रेगर मेंडल। और छठा आपका दिया है दर्पण का सूत्र आप सभी को लिखना होगा, तो छठे का उत्तर लगा लीजिएगा one upon F equal to one upon U plus one upon V, ये आपको लिखना होगा दर्पण सूत्र। अब आप सभी दो दो तीन तीन एवं चार चार नंबर के प्रश्न देख लीजिएगा और सभी के उत्तर आपको बता देंगे इस वीडियो के लास्ट में।
तो आपका छठा प्रश्न दिया है, संयोजन अभिक्रिया को उदाहरण सहित समझाकर लिखना होगा और अथवा वाला प्रश्न आपका दिया है। और सातवां देख लीजिएगा, निस्तापन से आप क्या समझते हैं, इसकी परिभाषा आपको देना होगा। और अति वाले प्रश्न में आप सभी को सक्रियता श्रेणी किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा देना है। आठवां देख लीजिएगा, उभयधर्मी ऑक्साइड क्या है, दो उभयधर्मी ऑक्साइड का उदाहरण सहित आपको देना होगा। और अथवा आपका दिया है, लोहे को जंग से बचाने के दो तरीके आपको बताने हैं। और देख लीजिएगा नौवां प्रश्न, नौवे के बाद आपका यहाँ पर दसवां प्रश्न दिया है जिसमें हाइड्रोकार्बन क्या है, उदाहरण देकर आपको समझाकर लिखना होगा। और अति वाले प्रश्न में आप सभी को साबुनीकरण से आप क्या समझते हो, इसका समीकरण आप सभी को लिखना है। ग्यारहवां प्रश्न देख लीजिएगा, ग्यारहवीं के बाद आपका बारहवां प्रश्न दिया है, ठीक है। बारहवीं के बाद आपका तेरहवां और चौदहवां प्रश्न यहाँ पर दिया है, सभी के उत्तर आपको बता देंगे। और पंद्रहवां प्रश्न देख लीजिएगा, पंद्रहवें के बाद आपका सोलहवां प्रश्न दिया है, सोलहवें के बाद आपका सत्रहवां और अठारहवां प्रश्न आपका दिया है, ठीक है। उन्नीसवां प्रश्न, उन्नीसवें के बाद यहाँ पर बीसवां प्रश्न दिया है जिसमें क्या करना है, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम आप सभी को लिखना होगा। और अतिवी वाले प्रश्न में आप सभी को अम्ल एवं क्षार में अंतर लिखना है। इक्कीसवां प्रश्न देख लीजिएगा, इक्कीसवें के बाद आपका बाईसवां और तेईसवां प्रश्न दिया है। अब मैं इस पेपर का फुल सॉल्यूशन बता देता हूं। जैसे कि हमने आप सभी को क्वेश्चन नंबर एक से लेकर पांच तक के उत्तर पहले बता दिए, अब आप सभी छह से लेकर तेईस तक के उत्तर देख लीजिएगा। तो ये हमारा छठे प्रश्न का आंसर हो जाएगा। छठे के बाद आगे हम चलने वाले हैं तो आप सभी को सातवें प्रश्न का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। सातवीं के बाद आप सभी देख लीजिएगा आठवें प्रश्न का उत्तर। आठवें के बाद आप सभी को आठवें प्रश्न का अतवे का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा। और आप सभी देख लीजिएगा नौवें प्रश्न का उत्तर। नौवें के बाद आगे हम चलने वाले हैं तो आप सभी को दसवें प्रश्न का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। दसवीं के बाद आप सभी देख लीजिएगा ग्यारहवें प्रश्न का उत्तर। ग्यारहवीं के बाद आप सभी को बारहवें प्रश्न का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा। बारहवीं के बाद आप सभी देख लीजिएगा बारहवें प्रश्न का अतवे का उत्तर। और आगे हम चलने वाले हैं तो आप सभी को तेरहवें प्रश्न का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा। तेरहवें के बाद आप सभी देख लीजिएगा चौदह प्रश्न का उत्तर। चौदहवें के बाद आप सभी को पंद्रहवें प्रश्न का उत्तर आपको यहाँ से मिल जाएगा। पंद्रहवें के बाद आप सभी देख लीजिएगा सोलहवें प्रश्न का उत्तर। सोलहवें के बाद आप सभी को सत्रहवें प्रश्न का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा। सत्रहवें के बाद आप सभी को अठारहवें प्रश्न का उत्तर यहाँ पर दिया गया है। और उन्नीसवीं का आंसर देख लीजिएगा। उन्नीसवीं के बाद आप सभी को यहाँ पर मिल जाएगा और बीसवीं का आंसर देख लीजिएगा। बीसवीं के बाद आगे हम चलने वाले तो आप सभी को मिल जाएगा इक्कीसवें प्रश्न का अतवे का उत्तर। और आप सभी देख लीजिएगा बाईसवें प्रश्न का उत्तर, ठीक है। और आप सभी देख लीजिएगा तेईसवें प्रश्न का अतवे का उत्तर। तो इस प्रकार से हमने इस पेपर का फुल सॉल्यूशन बता दिया है, ठीक है। मिलते अगले वीडियो में।